सो गई सभी जो आप लूग मेरे पास आईडी देख रहे हो यह आईडी अपने आप में एक बहुत बड़ा वॉल रेकॉर्ड आईडी है क्योंकि यह आईडी एक ऐसा लीजेंड प्लियर का सेकंड आईडी है जिसे यूटूबर बनने का बहुत सोक था यहां तकि उसने राके अपने आप लॉग इन हो जाता है और कोई ना कोई इस बंदे का फैबरेड रियर आइटम बाई करके देता है मतलब कि भाई लिटरली इसके दोस्त ने मुझे बताया यह आईडी तीन महीने बाद अपने आप मेरे फोन से लॉग आउट हो जाता है और किसी दूसरे के फोन में लॉग इन हो जाता है फिर जैसे ही में दो-तिन दिन बाद अपने फोन में इस आईडी को लॉग इन करता हूं तो मुझे कोई ना कोई रियर आइटम देखने को मिलता है और आप लोग यहाँ पे जो बंदल देख रहे हो यह बंदल भी इस आईडी में तीन महीने पहले इस आइडि के अंदर तो मैं आप लोगों को इसका भी collection दिखाऊंगा और आप लोग जैसे इसका collection देखोगे तो आप लोग खुद कहोगे कि इतना नया आइडि के अंदर इतना rear bundle कैसे हो सकता है और हाँ मैं आप लोगों को इसका story भी सुनाऊंगा वैसे अगर देखा जाए तो सबकी लाइट में कोई ना कोई स्टोरी छुपी होती है और आप लोगों में भी कोई ना कोई स्टोरी तो होगी ना कैसे आपने गेम खेलना सुरू किया गेम खेलते समय आपको क्या-क्या परिशानी फेस करनी पड़ी तो इसी तरह इस बंदे का भी सैम ऐसा ही एक इस्टोरी है जो कि अभी मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ और ये इस्टोरी मुझे इसी के पड़ोसी दोस ने बताया तो ये बंदा उत्तर प्रदेश का रहने वाला था जिसका नाम राहूल और इसका दोस का नाम खेलता था तो ये दोनों दोस आपस में मिलके इसी को खेला करते थे और देखते ही देखते इन दोनों ने अपनी 10 के एकजाम पास कर ली तब अपने मम्मी पापा को जीत करने लगे कि अब हमें नाया फोन दिला दो एंड दोनों के माबाप ने इंटेक्स का 1GB रेम वाला दिला दिया क्योंकि तब इंटेक्स का जमाना था सबसे बड़ा इस्मार सा दिखता था तो इन लोगों वो फोन देखते ही पसंद आ गया फिर जैसे उस फोन को बाई किया जमाना आया फ्री फायर का तब इन लोगों को फ्री फायर खेलने का तो बहुत मन करता था लेकिन का रेम एक जिबी होने के बज़े से ये लोग उतना अच्छे से गेम ही नहीं खेल पाते थे फिर दोनों ने डिसाइड किया कि अब हम लोग खुद काम करके एक नाया फोन लेंगे लेकिन दोनों के घरवाले कहने लगे कि नहीं अब तुम लोगो फोन दिला दिया है तो अच से करीब 5 किलोमेटर दूर जाके एक फैक्टरी पे काम करने लगे और करीब 5 महिने काम करने के बाद दोनों नहीं सेमसंग का फोन लिया फिर दोनों आपस में मिलके बहुत ज़्यादा प्रीपार खेलने लगे फिर एक दिन ऐसा भी आया जहां राहूल देप को कहता है आप मैं रैंक पुस करके यूटुब में वीडियो डालूंगा और में भी बहुत बड़ा यूटुबर बन जाऊंगा फिर राहूल एक यूटुब चेनल बनाके रैंक पुस करने लगा और देखते ही देखते हो देप के साथ खेलके ही हिरोईक पहुंच गया लेकिन उसे ग्रे दीरे-दीरे करके अपने-अपने नए-नए दोस्तों के साथ गेम खेलने लगे लेकिन रैंक पुसिंग के चलते राहूल बहुत जादा ही गेम खेलने लगा तो घरवाले भी उसे देखके परिशान होने लगे कि अब मेरा बेटा पूरी दरीके से बिगड़ चुगा है ल राहूल ने उस गेम में पूरा केंपिंग करना शुरू किया और अंदर ही अंदर सोचने लगा कि अब मैं जैसे भी करके अंकू सेपप को मारूंगा लेकिन बेचारा अंकू सेपप का AWM से बच्ची नहीं पाया तो सिंपली उसे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज़के गेम ब राहूल का गेम प्ले अच्चा होने के कारण अंकू सेपप भी राहूल के साथ गेम खेलने लगा मतलब कि दोनों की थोड़ी बहुत अच्छी खासी दोस्ती होनी शुरू हुई तो एक दिन देखते ही देखते राहूल के बड़े के दिनी क्रिमिनल बंडल का इंकूबेट थे और उस टोकन कोική एक्सेंज करके ये फ्लैकों डॉक्टर बंडल मिलता था पेर राहूल को ये वाला बंडल बहुत अच्छा लगा तो राहूल ने रेंक पुस्स करना चोड़के जोढ फीमोन खेलना स्टाड़ किया और देखते ही देखते राहूल को ये वाला बंडल म सब लोग उनको जानते थे तो राहूल की पूरी स्क्वाइड मिलके जिक्स भाई की स्क्वाइड को ढूणने लगी और फैक्टरी के सामने उन लोग को मार दिया तो उन्होंने राहूल को फ्रैन रिक्वेज़ा और दोनों बहुत अच्छे दोस्त बने फिर राहूल ने भी कि आप मुझे जिक्स भाई के टीममेड के साथ ही रैंक पूस करना चाहिए क्योंकि तब के टाइम पे एसके सबीर टॉप उन क्या करता था फिर देखते ही देखते राहूल को लगने लगा कि अब मैं अगर इन लोगों के साथ ही गेम खेलता रहूंगा तो मैं कभी भी टॉप उन ने कर पाऊंगा फिर राहूल ने कुछ नए दोस्त बनाए जिसके साथ यह अपना आईडी का गेंग बेंग कराके रैंक पूस करने लगा लेकिन जैसे टॉप त्री पे पहुंचा तो उसी का दोस्त ने उसका आईडी स्केम कर दिया मतलब कि भाया आप खुछ सोच के देखो उस टाइम पे राहूल के अंदर क्या बीता होगा क्योंकि उसने टॉप वन जाने के लिए अपने जी जान सब कुछ लगा दी थी लेकिन वही है ना इसको इस आईडी पे उतना गेम खेलने का मनी नहीं करता था बस कभी-कभी ऐसे टाइम पास के लिए इस आईडी पे गेम खेला करता था और कभी-कभी छोटा मोटा टॉप अप बगरा मारने के लिए यह आईडी को देव को दिया करता था तो एक दिन र और इतना होने के बाद मुझे देव ने बताया कि सोनु भाई राहूल के जाने के बाद सही इस आईडी पे कुछ अजीब अजीब चीजे होने लगी यह मतलब कि यह आईडी देव की फोन से अपने आप लोगाउट हो जाता है और दो-तीन दिन बाद देव जैसे गेम ओपन करता है तो उसे कोई ना कोई रियर चीजे देखने को मिलता है और उसका मानना यह है कि यह बंडल उसका फैबरेड हुआ करता था तो उसी ने इस आई पर देव हैं और इसके साथ अगर आप लोगों ने अभी दक वीडियो को सेर नहीं किया है तो सेर वाले बटन पर क्लिक करके अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को सेर कर देना और अगर आपका भी कोई ऐसा ही स्टोरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो क इसे गों देदेना पहले कंफर्म कर लेना कि मैं हूं की नहीं तब जाके आप लोग अपना आइड़ी पास पυτर मुझे सेर करना और मैं जिससे भी आईडी लेता हूं मैं उसके साथ पाहले वोये अजी सेर करता आूं झाल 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 झाल